सब्सक्राइब कीजिए TechBar को और ज्वाइन कर लो हमारी TechGang को, हम क्वालिटी में बिलीव रखते हैं। हेलो, मेरा नाम है sanchit और आप देख रहे हैं TechBar। भाई आप में से किसी एक ने मेरे को ये आइडिया दिया था कि एक ऐसी वीडियो बनाओ जिसमें मैं आपको बताऊं कि ये वाले Processor 2018 में नहीं खरीदने आपको। ये आइडिया मेरे को बहुत पसंद आया, ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपने ध्यान दिया हो आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है स्मार्टफोन में और आने वाले छः से आठ महीने में पूरी घुस जाएगी फ़ोनों के अंदर। तो उसके लिए एक इंजन चाहिए होता है डेडिकेटेड Processor के अंदर ही, जिससे आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। और ज़्यादातर हमें पुराने Processor में ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती। तो मेरे को लगा यार क्यों ना आप लोगों को एक बढ़िया सी लिस्ट बनाकर दे दूं जिससे आप लोग भी समझ सके कि मेरा फ़ोन फ्यूचर प्रूफ है फिर नहीं। अगर आप जो भी फ़ोन खरीदोगे क्या पता आगे उसका फ्यूचर स्कोप ना रहे। तो इससे आपको पूरा अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा। मैं Processor का नाम बता दूंगा, फ़ोन आप अपने आप समझ जाना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। चीयर्स। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई कुछ कुछ Processor आपको बहुत सारे फ़ोन में देखने को मिलेंगे, तो मैं उन Processor का ना प्राइस रेंज बता दूंगा कि हाँ भाई अगर आप ये वाला फ़ोन खरीद रहे हो, इसमें ये वाला Processor है तो आप इतना पे करो, जैसे पाँच से लेकर छः हज़ार के करीब। तो मैं ऐसे प्राइस रेंज में डिवाइड कर दूंगा, इससे आपको बहुत ईजी होगा समझना। तो स्टार्ट करते हैं अपने बजट chipset से। सबसे पहला नाम आ जाता है snapdragon 425। अब यार वैसे तो बहुत अच्छा है ये, बट अगर आप इसको खरीदने की सोच रहे हैं अभी 2018 में, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि पाँच हज़ार से ऊपर आप इसके लिए पे मत करना, इतना वैल्यू नहीं आपको मिलेगी इससे। और अगर आप अभी सोच रहे हैं कि snapdragon 450 कैसा रहेगा, तो भाई मैं उसमें बता देता हूँ आपको सात से लेकर आठ हज़ार रुपये उसका पे कर रहे हो तो ओके है। अगर मैं बात करूँ नौ हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में, तो भाई आपको यहाँ पर रियलमी वन देखने को मिल जाता है, वो भी हीलियो की पी सिक्सटी के साथ, जो कि बहुत कमाल का chipset है। तो snapdragon 450 की भी आप प्राइस लगा सकते हैं सात से आठ हज़ार रुपये। और इसके बाद आता है हमारा मीडियाटेक का 6737। मेरे हिसाब से इसके बारे में मेरे को बात करने की भी जरूरत नहीं है, इतना वाहियात Processor है वो। अगर कोई भी फ़ोन दिखे आपको जिसके अंदर अपना मीडियाटेक का 6737 डला हुआ है, भाई उससे तो आप हाथ ही जोड़ लेना। अब लिस्ट में दूसरे नंबर पे आ जाता है अपना मीडियाटेक का helio p22। भाई मैं इसके पे करना चाहूंगा सिर्फ दस हज़ार रुपये। अगर कोई भी आपको स्मार्टफोन दस हज़ार रुपये से ऊपर का दिखे जिसमें helio p22 है, तो भाई मेरे हिसाब से आपको इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। इनफैक्ट ग्यारह हज़ार रुपये में आपको Zenfone Max Pro M one मिल रहा है, और भी बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन है, बट मैं यही कहना चाहूंगा कि पी ट्वेंटी टू इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। अब लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता है अपना एक्सिनोस का सेवन एट सेवन जीरो। भाई मैं सीधा बताऊं तो मैं टारगेट कर रहा हूं अपने सैमसंग के मिड रेंज को। ऑब्वियसली सैमसंग का Processor है और बहुत पुराना हो चुका है यार, इसका बिल्कुल भी फ्यूचर स्कोप नहीं है। मैं इस chipset के सैमसंग को देखते हुए पे करना चाहूंगा, बहुत ज़्यादा बता रहा हूं मैं आपको, नौ से दस हज़ार रुपये, इससे ऊपर मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा। अगर इससे ज़्यादा का आपको कोई भी स्मार्टफोन दिखता है जिसके अंदर एक्सिनोस सेवन एट सेवन जीरो है, तो वो फ़ोन सच में आपको थोड़ा आप कह सकते हो लूटने वाली बात हो जाती है। अब लिस्ट को आगे बढ़ाने से पहले आप प्लीज़ मेरे एक छोटा सा काम कर दो, नीचे TechBar के आगे सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको प्लीज़ दबा दो, सब्सक्राइब कर लो। अब लिस्ट में फोर्थ नंबर पे आता है snapdragon 625। भाई शाओमी का फेवरेट chipset है, आजकल सारे फ़ोनों में यही डाल रहा है, बट मैं आपको सीधा बताता हूँ, मैं इसके लिए पे करना चाहूँगा आठ से लेकर दस हज़ार रुपये, एक रुपया भी ऊपर नहीं दूंगा दस हज़ार रुपये से। मैं मानता हूँ कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत कमाल की है, बट याद करो कि कितना पुराना chipset है ये। आप कितने सालों से सुन रहे हैं कि snapdragon 625, 625, और अब 2018 आ चुका है, आपको ऑलमोस्ट जो है एआई भर भर के मिल रही है। मेरे को नहीं लगता कि आगे जाके कॉप अप कर पाएगा, और हो सकता है कि आपका फोन एक साल बाद एंड्रॉइड अपडेट्स ना संभाल पाए, क्योंकि एंड्रॉइड पी में एआई बहुत सारी आने वाली है।
और पूरा एंड्रॉइड भी एआई से भरा हुआ है और उसमें फीचर्स और भी ज़्यादा आएंगे, तो मेरे को लगता नहीं कि snapdragon 625 इतना संभाल पाएगा। snapdragon 625 के साथ साथ बात कर लेते हैं snapdragon 626 की। भाई मैं इस वाले chipset के भी दस हज़ार रुपये से ऊपर नहीं पे करने वाला, बिल्कुल सेम केस है snapdragon 625 की तरह। आप कह सकते हो कि अपना 10 और जी में आपको सात हज़ार छः सौ रुपये में snapdragon 626 देखने को मिलता है। अगर कोई भी ब्रांड आपको दस हज़ार रुपये से ऊपर मांग रहा है chipset के, तो मेरे को नहीं लगता कि 2018 में वो इतना खास लगेगा आपको डिवाइस। अब पांचवें नंबर पर आता है snapdragon 821। मेरे हिसाब से ना लोग इसको 800 सीरीज समझकर खरीद लेते हैं कि हमें फ्लैगशिप Processor मिल रहा है, बट ऐसा नहीं है। आजकल हमारे बजट chipset भी बहुत बेटर हो चुके हैं, तो इस बात का ध्यान रखना। और मेरे हिसाब से oneplus 3T और LG G6 लोग खरीद रहे हैं और उसमें हमें यही देखने को मिलता है। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि दोनों फोन कहूँ या फिर chipset, दोनों इतने अच्छे नहीं है 2018 के हिसाब से। मैं समझ सकता हूँ काफी सारे लोगों को ऐसा लगता होगा कि 800 सीरीज वाले अपने Processor जो है बेटर होते होंगे किसी भी नए Processor से, बट ऐसा नहीं होता। अगर आप पुराना कोई भी chipset खरीदते हो ना, हो सकता है कि आप फ्यूचर में कोई भी नई एडवांस ऐप डालोगे ना तो उस पर अनफॉर्चुनेटली स्टॉप लिखा आ जाए, क्योंकि आपका Processor पुराना है, वो कॉम्प्लेक्सिटीज ऐसी सॉल्व नहीं कर सकता। तो इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा नया chipset खरीदो, क्योंकि उससे जो आपका फ्यूचर प्रूफ हो जाता है फोन। अब छठे नंबर पर हमारी लिस्ट में आता है सैमसंग का एक्सिनोस 8890, जो कि हमें सैमसंग गैलेक्सी S7 में देखने को मिलता है। आप मानो या ना मानो, इतना पुराना chipset हो चुका है ये, मैं आज के टाइम पे तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करने वाला किसी को भी। और अगर आप खरीदने की सोच रहे हैं S7 या फिर कोई भी फ़ोन जिसके अंदर ये वाला chipset डला हुआ है, आप मेरी मान लेना, आप फ्यूचर में बहुत पछताओगे। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि ये वाला chipset आप बिल्कुल इग्नोर करो। अब सेवन नंबर पर आते हैं अपने apple के chipset पुराने, खासकर A8, A9 और A10 Fusion को भी मैं यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ। आप कह सकते हो कि फ्यूचर के लिए अपना A10 Fusion भी इतना खास काम नहीं करेगा। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा, अगर आप iphone खरीदो कि आप iphone 10 खरीदना, नहीं तो सितंबर में नए iphone आने वाले हैं, आप वही खरीदना। और अगर मैं बात करूं स्पेसिफिकली A8 और A9 के, जो कि अपने iphone 6 और 6s में डली हुई है, तो भाई ये तो बिल्कुल बर्बाद chipset हो चुके हैं। आज के टाइम पे आपका बिल्कुल भी अच्छे से काम नहीं करेंगे। खासकर जो भी नए iOS के अपडेट आएंगे उनको तो भाई ये बिल्कुल भी नहीं संभाल पाएंगे। और फ्यूचर में हर किसी का जो है AI का स्कोप है, अब इसमें AI का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। तो मैं आपको यही कहूंगा कि भाई इनको मत खरीदो, पैसा वेस्ट वाली बात हो जाएगी। अभी लिस्ट में नहीं है बट मैं फिर भी बात करना चाहूंगा अपने snapdragon 835 की और सैमसंग के एक्सिनोस 8895 की। दोनों बहुत ही कमाल के chipset है और आज के टाइम पे फ्लैगशिप में चल रहे हैं। बट मैं आपको बता देता हूं, आप इसको बिल्कुल खरीद सकते हैं, फ्यूचर प्रूफ आपका फोन कर देगा। बट अगर आपको ये chipset सस्ते में मिल रहे हैं तभी लेना, क्योंकि snapdragon 845 आ चुका है, ऑटोमेटिकली वो थोड़ा सा बेटर आप कह सकते हो, थोड़ा सा बेटर है। तो मेरी सजेशन यही रहेगी, अगर आप कोई भी फोन खरीदते हो जिसमें snapdragon 835 है तो कोशिश करना उसका प्राइस कम हो। प्राइस मतलब कि चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये का हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर इससे ऊपर जाओगे ना तो इतना आपको खास मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि snapdragon 845 आपको अब देख सकते हो जैसे कि OnePlus 6 में भी देखने को मिल जाता है और अपना Asus के Zenfone 5Z में भी देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि snapdragon 835 आप फ्लैगशिप फोन खरीद तो सकते हो जो कि चालीस पैंतालीस के हो, उससे ऊपर दोगे तो यार बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा आपको। तो भाई ये थे कुछ chipset जो आपको 2018 में नहीं खरीदने चाहिए। अगर कोई मिस हो गया हो तो आप मेरे को नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। होप यार आपकी थोड़ी बहुत हेल्प हुई हो, अगर हुई है तो यार प्लीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके हमारी TechGang को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी में रखते हैं, अगले मिलते हैं। Thanks for watching.